हेलो माई फ्रेंड साब प्रस्वागत है हमारे यूट्व चैनल गार्डनिंग एठों में देखे दो तो यह गोरी चोरी का बहुत बड़ा प्लांट है मेरा इस पर आ रहे हैं बहुत अच्छे शाकाइन कर लहीं है और मैं चाहता हूं कि इसे मल्टिपल कर लूँ क्योंकि मैं पहले एक बार स्थल कमल के प्लांट खोई चुका हूं सिंगल होने की वज़ा से तो मैंने इस मल्टिपल करने के दो तरीके हैं या तो कलम लगाए या फिर गुट्टी लगाए तो मैंने गुट्टी लगाने का एक बहुत सवर्ल तरीका ढूंडा है जिसे गुट्टी जो के बहुत ही आसान तरीका है जब यह जड़े छोड़ देगी तो मैं इसे नीचे से कट करूँगा और यह बोट्टल सहीत लगा जाएगा यह ऐसा होगा जैसे कि किसी गमले में आपने प्लांट को लगा लिया हो तो यह काफी आसान तरीका है और आपको मैं विस्तार में होगा यहां पर गुट्टी अगर मैं बोटल को डालूँगा तो मुझे ओपर से सारे पत्ते काटने होंगे तो इतल यह बोटल के अंदर में थोड़ा मोडिफिकेशन करूगा वह आपको मैं दिखाता हूं कि किस तरीके से तो दोस्तों तेखें आपको बोटन को थोड़ा म हम इसे covering कर देंगे यहां पर यहां पर कवर कर लेगा और हमें इसमें नोटी शाक पदकना होगा जितनी की यह है यह हो गया कवर और इसे हम यहां पर गुटी के लिए तैयार करके इसमें potting soil या meteor गोबर का कॉंबिनेशन या सिंपल सॉयल वह सब भरतेंगे जिसे कि यह इतली जड़े छोड़ देगा जब जड़े आ जाएंगी तो हम इसे निकार लेंगे तो सबसे पहले इसे गुट्टी के लिए तैयार केते हैं यानि ए लेरिंग के लिए लेरिंग के लिए तैयार करने क है तloop है ठीजल कर छिए ना है को दिखाते हुँ कैसे ची लाइन है तो दोस्तों देखिंगे छील कुरेना इस तरीके से पर सेल की डो लेयर होती है एक अंदर वाली घाम ध्रॉजी लेर होती है वो काम करती है जड़े विक्सित करने का और जो अंदर वाली लेर होती है वो काम करती है फूल को पोजे तक दे जाने का तो हमने में भारवाली पर ही ध्यान के इंदी तक ना है क्योंकि हमें तो सिर्फ जड़े विक्सित करनी है जड़े विक्सित करने के लिए व तो चलिए इस पर लगा देते हैं सेलो टेप से यह मदबूत हो जाएगा और लानने पर यह खुलेगा नहीं और आपको असानी से इसमें मदबूती के साथ फैरो मिल जाएगा यह सेलो टेप लिए और इसे आप इस पर अच्छे से लगा दीजिए इस तरीके से हम आंच यह से लो टेप साथ आंच इस स्टेप्डा करता करता है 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 कि देखिये इसे लो टेप से मनिसे फट बित करते हैं हम पॉटिंग सॉइल एक बहुत ही अच्छा तरीका है एलेरिंग का इसा असान तरीका आपको एलेरिंग का नहीं मिल सकता क्योंकि बिल्कुल सेफ बहुत ही आसानी से हो जाएगा तैयार ना तो इसमें पॉलोथिन का इस्तामाल करना है ना कुछ और ये आराम से गंबले की त हो जाएगा जैसे गंबले होते हैं इस तरीके से आप इसे अलगकर सकेंगे जब जड़े निकल आएगी तो बहुत ही बढ़िया तरीका है ये लेरिंग के लिए इसे अच्छे से फिल का देंगे और बहुत अच्छे से फिल करने के बाद इसे आप छोड़ियेगा क्योंकि इसमें जड़े निकलनी है तो काफी अच्छी जगा इसे मिलनी चाहिए जड़े निकलने के लिए और ये हो गया देखे ये हो गया बिल्कुल तयार नया पोधा बनने के लिए अब इससे आपको कुछ दिन बाद जड़े दिखाई देन शुरू हो जाएंगी क्योंकि हमने ट्रांस्पेरेंट चीशी ली है प्लास्टिक की और जब इसमें रूट टबलप होंगी तो आपको नजर आएंग लिए लेडी होगा तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं कि ये तरीका आपको बहुत अच्छा लगा होगा और असान लगा होगा इस तरीके से आप भी अपने प्लांट्स की लेरिंग कर पाएंगे बहुत एजली और आपको सफल तालग बहुंड़ेट परसंट मिलेगी इसमे दोस्तों मैं उमीद करता हूं को मेरा ये वीडियो पसंदाया होगा और आप इस तरीके से ही अरे ट्राइ करेंगे और आपको अच्छे रेजल्ट मिलेगे मेरा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों मैं आपके लिए और वीडियो लेकर आता रहूँगा प्राद